अगर मेडिसिन्स और हेल्थ से रिलेटेड आप इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो अभी सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को knowledge4care। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे divya shuddhi churna के बारे में। इस चूर्ण के क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, कैसे लेना है, ये सारी जानकारियाँ जो है आज की इस वीडियो में आपको दूंगा। तो देखिए, ये जो प्रोडक्ट है पतंजलि के प्रोडक्ट है। अगर आप चाहें तो इसको पतंजलि Shuddhi churna भी बोल सकते हो। तो हम प्राइस से शुरुआत करते हैं। तो ये जो है 85 रुपीज़ में जो है 100 ग्राम आता है। तो प्राइस जो है समय के अनुसार जो है ऊपर नीचे हो सकती है। तो जो आज की प्राइस है वो इधर मैं आपको बता रहा हूँ। अब इसको खरीदना कहाँ से है, तो देखिए जो पतंजलि के स्टोर होते हैं वहाँ से आपको ये चूर्ण मिल जाएगा, या फिर आप इसको ऑनलाइन भी खरीद सकते हो। तो मैं नीचे लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो उधर से जो है आप इसको घर बैठे बैठे भी मंगा सकते हो। अब ये जो है 100% वेजिटेरियन है और इसमें कोई भी हार्मफुल केमिकल यूज़ नहीं हुआ है, मतलब सभी लोग इस चूर्ण को ले सकते हैं। अब हम बात करते हैं इस Shuddhi churna में क्या-क्या है या क्या-क्या इंग्रेडिएंट हैं। तो देखिए इसमें बहुत सारे हर्बल इंग्रेडिएंट हैं, जैसे कि हरड़, बहेड़ा, भूमि आंवला, टंकन भस्म, जीरा, हींग, इंद्रायन। तो इस प्रकार से जो है इसमें इंग्रेडिएंट हैं जिससे ये जो है चूर्ण बनाया गया है। अब हम बात करते हैं इसके फ़ायदे के बारे में। अगर आप ये Shuddhi churna लेते हो तो इससे क्या-क्या फ़ायदे मिलेंगे। तो देखिए ये मेनली बनाया गया है आपके indigestion के लिए, मतलब पेट से संबंधित बहुत सारी बीमारियां होती हैं, जैसे कि एक होता है indigestion, खाना सही तरीके से नहीं पचता है, तो उस कंडीशन में आप इसको ले सकते हो। या फिर आपको कब्ज होता है, constipation होता है, गैस की समस्या होती है, एसिडिटी की समस्या होती है, तो उस कंडीशन में ये Shuddhi churna आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। इसके अलावा पेट फूलने की समस्या, अगर आपका पेट फूलता है तो उस कंडीशन में ले सकते हो। और ये जो है टॉक्सिन्स को जो है बाहर निकालने का काम भी करता है। इसके अलावा कई लोगों में देखा गया है कि उनको भूख नहीं लगती है, जितनी भूख लगना चाहिए उतनी भूख नहीं लगती है, और कुछ भी खा लेते हैं तो उनको ऐसा लगता है कि हमारा पेट फूल गया है, पेट में भारीपन लगता है। उस कंडीशन में आप इसको ले सकते हो और कुछ हद तक जैसे कि मैंने बताया भूख को ही बढ़ाता है। अब देखिए पेट दुखने की समस्या भी होती है, कई बार जिनको ज़्यादा गैस होती है, एसिडिटी होती है, तो उनको क्या होता है उसके कारण पेट भी दुखता है, तो उसमें भी आपको आराम मिलता है। या फिर बोलें कि कोलाइटिस की प्रॉब्लम है तो उसमें आराम मिलता है। और देखिए कई बार होता क्या है कि तनाव के कारण, अब हमारा तनाव के कारण जो लोग ज़्यादा टेंशन लेते हैं, डिप्रेशन में रहते हैं, तो उस कारण भी उनका पेट खराब हो जाता है, तो उस कंडीशन में भी ये फ़ायदेमंद होता है। अब देखिए पेट से संबंधित देखिए कई सारी बीमारियों में ये काम करता है, जैसे कि मैंने बताया। अब इसके अलावा इसके और भी फ़ायदे हैं, जैसे कि हमारी स्किन में, चर्म रोगों में आपको जो है दाद, खाज, खुजली है तो उसमें भी जो है आराम मिलता है। अब वो क्यों मिलता है? क्योंकि इसमें बहुत सारे ऐसे ऐसे इंग्रेडिएंट हैं जो कि हमारी स्किन के लिए भी अच्छे होते हैं।
अब कोई भी जो इंग्रेडिएंट होता है ना, तो उसके केवल जो है, या मैं बोलूँ उसका केवल एक ही काम नहीं होता है, उसके बहुत सारे काम होते हैं। अब इस चूर्ण को जो है लेने से लेडीज़ लोगों में जो पीरियड्स में जो दर्द होता है तो उसमें भी आराम मिलता है। तो देखा आपने इसके कितने सारे फ़ायदे हैं, लेकिन मेनली बनाया गया है आपके पेट से संबंधित जो है indigestion की शिकायत होती है उसके लिए। अब हम बात करते हैं डोज के बारे में, कैसे लेना होता है। तो देखिए इसको जो है दो से तीन ग्राम जो है आपको लेना होता है एक बार में, और आप इसको एक दिन में तीन बार तक ले सकते हैं, या फिर मैं बोलूँ कि आधा चम्मच से लेके एक चम्मच तक आप एक बार में ले सकते हो। तो देखिए अगर आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है तो एक दिन में केवल दो बार ही लीजिए। हमारी जो बीमारी होती है उसके अनुसार जो है हमको डोज लेना चाहिए। और देखिए इसको खाना खाने के पहले लेना होता है, और अगर आपको खाना खाने के बाद लेना है तो इसको फिर एक घंटे बाद लेना है। एक घंटे बाद लोगे तो अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और इसको जो है आपको हल्के गुनगुने पानी के साथ लेना है, या फिर आप इसको नारियल पानी के साथ भी ले सकते हो। अब इसको देखिए मेल फीमेल कोई भी ले सकते हैं, बच्चे भी ले सकते हैं, लेकिन बच्चों के लिए जो है आपको एक बार डॉक्टर से सलाह करना पड़ेगा तो बेहतर रहेगा। और जो प्रेग्नेंट लेडी है तो प्रेग्नेंट लेडी को जो है इस Shuddhi churna को नहीं लेना है। अब हम साइड इफेक्ट के बारे में बात करें तो साइड इफेक्ट में इसका जो है कुछ भी नहीं है, लेकिन अगर आप ओवरडोज में इसको ले लेते हो तो हो सकता है कि आपको दस्त वगैरह लग जाए। तो इसलिए हमेशा मैं बोलता हूँ कि लो डोज से चालू करिए कोई भी मेडिसिन। अब इधर कोई दूसरी मेडिसिन आपकी पहले से चल रही है, जैसे कि कोई कब्ज़ की मेडिसिन चल रही है, तो उसके साथ इसको ले सकते हैं या नहीं तो मैं मना करूँगा, क्योंकि बहुत सारी एक ही प्रकार की जो है मेडिसिन नहीं खाना चाहिए। हाँ, इसके अलावा कोई दूसरी मेडिसिन है, कोई भी एलोपैथी वाली खा रहे हो अलग से, तो उसके साथ ले सकते हो। जैसे कि आपने कोई भी मेडिसिन अभी खाई तो उसके जो है दो से तीन घंटे बाद इसको ले सकते हो। अब मेडिसिन में जैसे कि बीपी की होती है, डायबिटीज़ की होती है, बहुत सारी ऐसी मेडिसिन होती है, तो उसके साथ इसको ले सकते हो। आप कब तक लेना है तो डिपेंड करता है कि आपको कितनी बड़ी प्रॉब्लम है। हालांकि आपको सात से पंद्रह दिन में अच्छा खासा रिजल्ट मिल जाएगा। और इसके अलावा अगर आपको जल्दी रिजल्ट मिल जाता है दो से तीन दिन में ही, तो ज़रूरी नहीं कि इसको आगे भी कंटिन्यू करो, आप इसको बंद कर सकते हो। अब आप देखिए ऐसा कर सकते हो कि आपको कभी ऐसी प्रॉब्लम होती है तो आप Shuddhi churna को जो है कुछ दिनों के लिए लेने लगिए, ऐसा भी कर सकते हो। अब देखिए कई बार होता क्या है कि हम उल्टा सीधा खा लेते हैं बाहर का खाना, या शादी पार्टी में जाके खा लेते हैं, तो आपको अगर ऐसा लगता है कि कुछ आपको पेट में प्रॉब्लम हो सकती है, indigestion या कब्ज़ हो सकता है, तो आप उस दिन ले लीजिए, ऐसा भी कर सकते हो। तो आपको ये प्रॉब्लम खुद ही समझना पड़ेगी। अब मैं कुछ एडवाइस देना चाहूँगा, अगर आप ये Shuddhi churna लेते हो तो आपको अल्कोहल नहीं लेना है, स्मोकिंग नहीं करना है, ज़्यादा मसाले वाला खाना, ऑयली खाना, मीठा खाना, जंक फूड, मैदे से बनी चीज़ें, ये सब नहीं खाना है। इसके अलावा आपको फाइबर वाला खाना खाना है, सलाद खाना है, फ्रूट्स खा सकते हैं। अगर आप डायबिटिक पेशेंट हैं तो फ्रूट्स को नहीं खाना है। और पानी भी ठीक ठाक पीजिए, कई लोग पानी बहुत कम पीते हैं तो उससे भी समस्या होती है। और आप एक्सरसाइज करिए, और अगर आपको एक्सरसाइज के लिए टाइम नहीं मिलता है तो वॉकिंग करिए, योगा करिए। ये अगर आप ये मेरी एडवाइस फॉलो करोगे तो आपका अच्छा रिजल्ट मिलेगा इस Shuddhi churna का।
और जल्दी रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो मेरा वीडियो इधर ही खत्म होता है और अभी भी कोई डाउट है इस पतंजलि Shuddhi churna को लेकर तो कमेंट द्वारा मुझे पूछ सकते हो। और अगर आपको इस टाइप से और भी वीडियो देखना है हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड, जो कि मैं डेली बनाते रहता हूँ, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप बने रहिए देखते रहिए आपके अपने चैनल में knowledge 4 care.